परिवार का महत्व, बाप मरा तो परिवार खत्म, मा मरी तो सहारा खत्म, बीवी मरी तो भरोसा खत्म, बाप से अच्छा हमें कोई बजार नहीं घुमा सकता, मा से बढ़कर हमें कोई प्यार नहीं कर सकता, भाई से बढ़कर हमें कोई सहारा नहीं दे सकता, और बीवी से पांस बिठाया भी नहीं, अब खुद मेरे चारों और बैठे जा रही है, पहले कभी किसी ने मेरा हाल ना पूछा, अब सभी आंसु बहाए जा रही है, एक रुमाल भी भेंट नहीं किया, जब हम जिन्दा थे, अब शोले और कपड़े उड़ाए जा रही है, सब को पता है क शोले और कपड़े इसके काम के नहीं है, मगर फिर भी बेचारे दुनियादारी निभाए जा रही है, कभी किसी ने एक वक्त का खाना तक नहीं खिलाया, अब देसी घी मेरे मूँ में डाले जा रही है, जिन्दगी में एक कदम भी साथ ना चल सका कोई, अब फूलों से पकड़ेगा और जरूरत नहीं रहेगी तो पहचाने का भी नहीं, समय का कैसा मोड है, रात दिन की दोड है, खुश रहने का समय नहीं, बस खुश दिखने की ही होड है, दोस्त, रिष्टेदार, सबको आजमा के देख लेना, अगर तुम्हारे पास पैसा और काम्या भी न नहीं है, तो तुम्हें कोई साथ देने वाला नहीं मिलेगा, चार दुरलब गुन जान लीची, धन के साथ पवित्रता होनी चाहिए, दान के साथ विने होना चाहिए, वीरता के साथ दया होनी चाहिए, अधिकार के साथ सेवा भाव होना चाहिए, चार के चार भाग जाते देव गुरु के दर्शन से दरिद्रता भाग जाती है, भगवान की वानी से पाप भाग जाता है, जाकते रहने से चोर भाग जाता है, और मोन रहने से क्रोध छू मंतर हो जाता है, चार से विवाद कभी मत करो, कभी मुर्ख से विवाद मत करो, कभी पागल से विवाद मत कर चार चीजों में कभी शर्म नहीं करनी चाहिए, पुराने कपड़ों में कभी शर्म नहीं करो, गरीब साथियों में कभी शर्म ना करो, बुढ़े माता पिता में कभी शर्म नहीं करना चाहिए, साधी रहन सहन में कभी शर्म नहीं करना चाहिए, आज के लोग ऐसे हैं, तो अ अंदर जनून की चिंगारी भड़का जलने के लिए लोग हैं। अगर बनानी है तो यादे बना, बाते बनाने के लिए लोग हैं। प्यार करना है तो खुद से करो, दुश्मनी करने के लिए लोग हैं। खुबी और खामी दोनों ही होती है हर इंसान में। जो तराशता है उ प्रति दिन खुद को एक परसेंट बहतर बनाने के लिए हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद मनुश्य को हमेशा ये नहीं सोचना चाहिए कि वो अपने जीवन में कितना खुश है बलकि ये सोचना चाहिए कि उस मनुश्य के वज़े से दूसरे कितने खुश है लंबा धागा और लंबी जुबान केवल समस्या ही पैदा करती है इसलिए धागे को लपेट कर और जुबान को समेट कर ही रखना चाहिए इतने चोटे बनिये कि हर कोई आपके साथ बैठे और इतने बड़े बनिये कि जब आप खड़े हों तो कोई बैठा ना रही गलत व्यक्ति कितना भी मेठा बोले एक दिन आपके लिए बिमारी बन जाएगा अच्छा व्यक्ति कितना भी कड़वा लगे एक दिन ओश्दी बन कर आपके काम आएगा कुछ लोग वीडियो को इगनोर कर देते हैं और अपने जीवन से जुड़ी बहतरी जानकारिया छोड़ देते हैं आपसे मेरी प्रात्ना है मेरा मनोबल बढ़ाने के लिए चैनल को लाइक और शेयर करें